Student, my name is Manish. मैं इस वीडियो पर बात करने वाला हूं मासिक असाइनमेंट आंतरिक मूल्यांकन परीक्षा कक्षा ग्यारहवीं विषय रसायन शास्त्र माह अगस्त का सॉल्यूशन इस वीडियो पर बताने वाला हूं। तो स्टूडेंट, वीडियो को लाइक, शेयर और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले। इसका पीडीएफ टेलीग्राम ग्रुप पर मिलेगा, लिंक डिस्क्रिप्शन पर है, जाकर वहां से इस पीडीएफ को डाउनलोड करें। निर्देश सभी प्रश्न अनिवार्य है। कुल यहाँ पर 10 प्रश्न दिए गए, 25 अंकों का पूर्णांक है। तो पहला प्रश्न देख लेते हैं क्या दिया है, आदर्श गैस समीकरण का सूत्र क्या होता है। तो आदर्श गैस समीकरण होता है PV equal to N R T, जहाँ पर आर होता है गैस का स्थिरांक होता है। कौन सा एंथैल्पी सदैव ऋणात्मक होता है? तो दहन की एंथैल्पी सदैव ऋणात्मक होता है। ऊष्माक्षेपी क्रिया हेतु डेल्टा एच का मान कैसे होता है? तो ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया के लिए डेल्टा एच का मान ऋणात्मक होता है। चौथा प्रश्न, ऊष्मागतिकी के प्रथम नियम को व्यंजक सहित स्पष्ट कीजिए। पांचवा प्रश्न, क्या कारण है कि द्रव की बूंद गोलाकार आकृति की होती है? छठवां प्रश्न, बायल का नियम क्या है, इसका गणितीय व्यंजक लिखिए। सातवां प्रश्न, आदर्श गैस एवं वास्तविक गैस में अंतर लिखिए। आठवां प्रश्न है, तीन दशमलव तीन दो पर पाँच डी एम क्यूब आयतन घेरने वाली चार दशमलव जीरो गैस के ताप की गणना कीजिए। नौवां प्रश्न, दो सौ अंठानवे केल्विन पर अभिक्रिया दो A plus B give C के लिए डेल्टा एच चार सौ किलो जूल मोल इनवर्स एवं delta S zero point two kilo joule mole inverse delta H एवं डेल्टा एस के ताप विस्तार में स्थिर मानते हुए बताइए किस ताप पर अभिक्रिया स्वतः होगी। अथवा पर दिया गया उत्क्रमणी प्रक्रम एवं अनुत्क्रमणी प्रक्रम में कोई चार अंतर लिखना है। दसवां प्रश्न पर पूछा गया है का स्थिर ऊष्मा संकलन के नियम को उदाहरण देकर समझाना है। अथवा पर है ऊष्माक्षेपी और ऊष्माशोषी अभिक्रिया में तीन अंतर स्पष्ट करना है, आंतरिक ऊर्जा को स्पष्ट करना है। तो सबसे पहले बात करते हैं चौथे का उत्तर, ऊष्मागतिकी के प्रथम नियम को ऊर्जा संरक्षण का नियम भी कहा जाता है। इसके अनुसार ऊर्जा को न तो उत्पन्न किया जा सकता है और न ही नष्ट किया जा सकता है, इसे केवल एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित किया जा सकता है। गणितीय व्याख्या बात करते हैं, मान लो किसी तंत्र की आंतरिक ऊर्जा ई वन है, यदि उसे माप की Q उष्मा दी जाए तो उसकी आंतरिक ऊर्जा बढ़कर E one plus Q हो जाती है। यदि तंत्र पर W कार्य किया जाए तो तंत्र की आंतरिक ऊर्जा बढ़कर E to के बराबर हो जाएगी, E two equal to E one plus Q plus W. तो इसको हम लोग लिख सकते हैं E two minus E one equal to Q plus W.
अब E two minus E one हो जाएगा डेल्टा ई, तो डेल्टा ई इक्वल टू हो गया क्यू प्लस डब्ल्यू। तंत्र द्वारा किए गए बाह्य कार्य के लिए डेल्टा ई इक्वल टू क्या हो जाएगा आपका क्यू माइनस डब्ल्यू। चक्रीय प्रक्रम में जहां अंतिम और प्रारंभिक अवस्थाएं एक ही होती तो E two equal to E one, delta E equal to zero हो जाएगा, तो Q minus W equal to zero. तो यहाँ से हम बता सकते हैं क्यू इक्वल टू डब्ल्यू तंत्र द्वारा किया गया कार्य अवशोषित ऊष्मा के बराबर होगा। पांचवा प्रश्न देखते हैं, द्रव की बूंद की आकृति गोलाकार होने का कारण है पृष्ठ का तनाव है। द्रव का स्वतंत्र पृष्ठ सदैव तनाव में रहता है तथा उसमें कम से कम क्षेत्रफल प्राप्त करने की प्रवृत्ति होती है। द्रव के पृष्ठ का यह तनाव ही पृष्ठ तनाव कहलाता है। पृष्ठ तनाव के कारण ही द्रव की बूंद की आकृति गोलाकार होता है। उत्तर क्रमांक छः, बॉयल का नियम बताना है। स्थिर ताप पर किसी गैस के निश्चित मात्रा का आयतन उसके दाब के व्युत्क्रम अनुपाती होता है, यानी कि प्रेशर यहाँ पर इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है वॉल्यूम के स्थिर टेम्परेचर पर। तो P equal to स्थिरांक one by V, P V equal to आ गया आपका स्थिरांक। अतः स्थिर ताप पर किसी गैस की निश्चित मात्रा में आयतन तथा दाब के गुणनफल सदैव क्या होता है, एक स्थिरांक होता है, कांस्टेंट होता है। प्रारंभिक स्थिति में P1 V1 equal to K, अंतिम स्थिति पर P2 V2 equal to K। समीकरण एक और दो को देखेंगे तो P1 V1 equal to P2 V2 हो जाएगा। इस तरह से इसका सॉल्यूशन बॉयल के नियम का। उसके बाद सातवां प्रश्न देख लेते हैं, आदर्श गैस और वास्तविक गैस में क्या अंतर होता है। आदर्श गैस आदर्श गैस समीकरण PV equal to N R T का पालन करती है। वास्तविक गैस निम्न दाब और उच्च ताप पर ही आदर्श गैस समीकरण का पालन करती है। गैस के अणुओं का आयतन पात्र की तुलना में नगण्य होता है। गैस के अणुओं का आयतन पात्र की तुलना में नगण्य नहीं होता है। गैस के अणुओं का परस्पर आकर्षण नहीं होता है, अणुओं के मध्य आकर्षण होता है। किसी आदर्श गैस का अस्तित्व नहीं है। सभी गैसें वास्तविक गैसें हैं, अतः वे आदर्श गैसों के व्यवहार के कभी धनात्मक तथा कभी ऋणात्मक विचलन दर्शाती है। उसके बाद अगला है गैस के समीकरण क्या होता है, P V equal to N R T, P V by N R. अब यहाँ पर फॉर्मूला पर वैल्यूज पुट कर देंगे। यहाँ पर प्रेशर है थ्री पॉइंट थ्री टू, वॉल्यूम है यहाँ पर फाइव, एन दिया यहाँ पर four point zero into R, gas स्थिरांक है जीरो पॉइंट जीरो एट थ्री। सबको कैलकुलेट कर लेंगे तो इसका आंसर आ जाएगा पचास केल्विन टेम्परेचर होगा। उसके बाद नौवां प्रश्न है, delta G equal to zero है तो अभिक्रिया साम्यावस्था में होगी। अभिक्रिया के साम्यावस्था प्राप्त करने के ताप को निम्न अनुसार प्राप्त किया जा सकता है, delta G equal to delta H minus T delta S. तो यहाँ से टी की वैल्यू लिख सकते हैं delta H minus delta G upon delta S. Values यहाँ पर पुट कर देंगे तो 400 माइनस जीरो और डेल्टा एस की वैल्यू 0.2 इक्वल टू आ जाएगा 2000 केल्विन।
अभिक्रिया उस समय स्वतः परिवर्तित होगी जब डेल्टा जी ऋणात्मक है। यह केवल तभी संभव है जब तापक्रम 2000 केल्विन से अधिक हो, इस कंडीशन पर होगा। इस तरह से नौवां प्रश्न और उसके अथवा का भी उत्तर हम लोग देखेंगे। उत्क्रमणी और अनुत्क्रमणी प्रक्रम पर अंतर बताना। ये प्रक्रम अत्यंत धीमी गति से संचालित होता है। इसमें संचालनकारी एवं विपरीतकारी बल एवं विपरीतकारी बलों के बीच अंतर अत्यंत सूक्ष्म होता है। यह अधिकांशतः सैद्धांतिक प्रक्रम होते हैं। इन प्रक्रमों को पूर्ण होने में अधिक समय लगता है। इन प्रक्रमों में किया गया कार्य अधिकतम होता है। प्रक्रम के दौरान किसी भी समय साम्यावस्था नष्ट नहीं होता। ये किसका है आपका? उत्क्रमणी प्रक्रम। अब बात करते हैं अनुत्क्रमणी प्रक्रम। ये प्रक्रम तेजी से घटित होता है। इसमें संचालनकारी बल में काफ़ी अंतर होता है। यह अधिकांशतः वास्तविक व स्वतः परिवर्तित होते हैं। इनको पूर्ण होने में निश्चित समय लगता है। इन प्रक्रमों में किया गया कार्य अधिकतम नहीं होता है। प्रक्रिया पूर्ण होने के पश्चात ही साम्यावस्था प्राप्त हो जाती है। दसवां प्रश्न देख लेते हैं। दसवां का उत्तर, हैस का नियम क्या होता है? हैस की परिकल्पना, यदि कोई रासायनिक परिवर्तन दो या दो से अधिक विधियों द्वारा एक या एक से अधिक पदों में किया जा सके तो संपूर्ण परिवर्तन में उत्पन्न अथवा अवशोषित ऊष्मा की मात्रा समान स्थिर होती, चाहे वह परिवर्तन किसी भी विधि से किया गया हो। मान लो ऊर्जा संरक्षण का नियम पर यह आधारित होता है। मान लो पदार्थ ए का जेड में परिवर्तन पहली विधि में सीधे तथा दूसरी विधि में कई पदों में किया जा सकता है। सीधे परिवर्तन में A gives Z plus Q one, जहाँ पर क्यू वन कैलोरी सीधे परिवर्तन में मुक्त ऊष्मा कई पदों में इस तरह से आपको दर्शाना है, कई पदों में मुक्त ऊष्मा इस तरह से निकल जाएगा। हैस का नियम आपको लगा देना है उस तरह से। फिर पहली विधि दूसरी विधि को आप यहाँ पर समझा सकते हैं। अनुप्रयोग की बात करें तो बंधन ऊर्जा की गणना में होता है, संभवन ऊष्मा व दहन ऊष्मा को ज्ञात करने में इसका उपयोग होता है, हैस के परिकल्पना नियम। उसके बाद बात करें इसका अगर अथवा सॉल्व करना चाहते हैं वो भी आप सॉल्व कर सकते हैं। ऊष्माक्षेपी और ऊष्मा शोषी अभिक्रियाओं में अंतर बताना है। इन अभिक्रियाओं में ऊष्मा उत्सर्जित होती है, ऊष्मा शोषी में ऊष्मा का अवशोषण होता है। इस अभिक्रिया में पूर्ण ऊष्मा में कभी नहीं कमी होती है, इस अभिक्रिया में पूर्ण ऊष्मा में वृद्धि होती है। उदाहरण की बात करें तो मीथेन का दहन, यहाँ पर उदाहरण की बात करें तो बर्फ का जल में परिवर्तन होना। यह क्रिया दोनों दिशाओं में होती है, यह क्रिया केवल एक ही दिशा पर संपन्न होता है। ये भी आप उत्तर आसानी से लिख सकते हैं। आंतरिक ऊर्जा क्या होता है? किसी तंत्र में उपस्थित उसके सभी अवयवी कणों को सभी प्रकार की ऊर्जाओं के योग को उसको आंतरिक ऊर्जा कहते हैं। इसे ई से दर्शाते हैं, ई टी यानी कि स्थानांतरण ऊर्जा, उसके बाद घूर्णन ऊर्जा आपका हो गया, कंपन ऊर्जा, उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक ऊर्जा, न्यूक्लियर एनर्जी और आई आपका ये एनर्जी हो गया। समस्त ऊर्जाओं का योग ही क्या कहलाता है आपका आंतरिक ऊर्जा कहलाता है। इस तरह से आपने पूरे अथवा सहित सभी प्रश्नों का उत्तर इस वीडियो पर मिल गया होगा। तो वीडियो को लाइक कर दे, शेयर करें और सब्सक्राइब करें यूट्यूब चैनल को। धन्यवाद।